राधे राधे नानी बाई की ससुराल में नर्सी जी पहुँच गए हैं और पिता जी को देखने के बाद नानी बाई बेहद प्रसन हैं और सास से कहती है बाबा जी ने देख्या मैं तो हरी ने भरी अरे मा एरो नहीं लाया महारे आया तो सही बुंडा भला सासो जी किसा ही की जो अरे मारा बुडा बाप जीवता जीवितो रहो कितनी बड़ी बात कही नानी बाई ने कि मायरा नहीं लाये तो ना सही इस उमर में इतनी तकलीफ उठा कर इस उमर में इतनी तकलीफ उठा कर मेरे पिता जी आये तो सही पर सास वो तो प्रसन नहीं है उसे तो मायरा जीए वहत अच्छा मायरा वो भी वो मायरा जो उसने लिखवाया है वो वाला मायरा लाया है की नहीं देगा की नहीं भरेगा की नहीं नानी भाई कहती है इतनी तकलीफ में दुख उठा के मेरे पिता जी आये तो सही अब सासू जी आप जितना मर्जी बुरा भला कहो इससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता मेरे पिता जी जिन्दे रहे चीवते रहे प्यार से रहे यही मेरी तमन्ना है महराज इतनी बड़ी बात जब कही नानी भाई ने तो घर के लोगों के अंदर एक अलग ही भुकम आ गया कि अपने पिता जी की तरफ बोल रही है ये पुशनी की बजाए कि मायरा लाए है कि नहीं उनी के फेवर में बात कर रही है उनी के पक्ष में बोल रही है अरे गई थी तो पुशनी ये था ना कि मायरा कितना लाए हैं क्या दे रहे हैं मायरे में अब नानी भाई के देवर है नरायन जी हा नरायन सबसे छोटी हैं घर में सबसे छोटी लेकिन सबसे बड़ी हैं क्यों हैं सबसे बड़ी जानते हो घर में कोई भी बात किसी भी प्रकार की हो प्रन्तु नरायन जरूर बोलेंगे और पहले बोलेंगे नानी भाई के देवर ने क्रोध में इतने गलत शब्दों का प्रियोग करा इतने गलत शब्दों का प्रियोग किया कि नानी भाई सुन के दंग रह गई और क्रोध में जो करती है ना कहता है आया तो मैं दर्शन पाया आई करते हैं सबसे छोटा सबसे खोटा क्यों है जानते हो यह ज़्यादा तर परिवार में छोटे बच्ची के साथ होता है गलत बोल दिया अरे कोई बात नहीं बच्चा है खेल खेल में किसी को मार दिया कोई बात नहीं बच्चा है फिर वो बच्चा बच्चा नहीं रहता वो सबके पिताजी बन जाते हैं नरायन वही सबके पिताजी बन गए अब नरायन नरायन नहीं सबके पिताजी है देखी कोई नहीं घर मे कह रहा है लेकिन नरायन क्या बोल रहे हैं आया तो में दर्शन ने पाया आया तो में दर्शन ने पाया मेली तो धरा मतलब आ गए हमने दर्शन कर लिए उनको बोलो घर जाए आया तो में दर्शन ने पाया मेली तो धरा अर भ्याई जी ने देख्या में तो लाजा ही मरा उन्हें देख्के हमी शरम आती है रे रे मोड़ी आरी जाई रे रे मोड़ी आरी जाई कहें का गुमान अरे सादू की बेटी किस बात पर इतना गुमान करती हो देख्ये सबसे छोटा कितनी बड़ी बात कह रहा है कि रे रे मोड़ी आरी जाई कहें को गुमान अरे मोड़ी आ लावे छे खावे मांगे मांग था किस बात पर इतना गहमंड करती हो तुम्हारे पिताजी घरगर मांग के तो खाते हैं इस बात पर नानी बाई क्या कहती है अगले प्रसंग में देखेंगे बहुत ही अच्छा जवाब देती है नानी बाई अगले प्रसंग में करते हैं तब तक के लिए मैं दर्शन शर्मा खुश रहिए मस्त रहिए राधे राधे